नमस्कार, Gyansindhu Coaching Classes में स्वागत है आप सभी का। आज के इस टॉपिक में आपका एक से दो अंक पक्का हो जाएगा। हंड्रेड परसेंट मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि एक से दो अंक की एक पत्रिका या दो पत्रिकाएं हमेशा पूछी जाती हैं, कम से कम एक और अधिकतम दो पत्रिकाएं। तो यहां पर जितनी भी आपकी पत्रिकाएं हैं मैं आज क्लियर करने वाला हूं। हिंदी साहित्य की जितनी भी प्रमुख पत्रिकाएं हैं मैं वो क्लियर कर दूंगा। जो भी संपादक हैं, जितनी भी पत्रिकाएं हैं, जो भी प्रकाशन स्थान है, या तो आपसे पूछेगा कि संपादक कौन है, या पूछेगा युग कौन सा था, या पूछेगा प्रकाशन स्थान क्या है। तो इन सारी चीजों पर चर्चा करेंगे। एक बार शेयर कर दीजिए ढंग से, इंपॉर्टेंट से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है। तो हम आज जितनी भी पत्रिकाएं आपकी आती रहती हैं वो लेकर के आए हैं, तो आपको यहां पर कायदे से ध्यान देना है। एक से दो अंक का दावा, मतलब एक अंक, कम से कम एक अंक यहां से आज का पक्का है आपका, और अधिकतम दो अंक, ठीक है। तो भारतेंदु युग की अगर हम पत्रिकाओं की बात करें तो यहां पे आप शॉर्टकट में कही आनंद याद कर लेना, कही आनंद। इसकी ट्रिक क्या याद करेंगे आप? कही आनंद। क्या? कही आनंद। कही आनंद का मतलब है का से कविवचन सुधा, ही से हिंदी प्रदीप, आनंद से आनंद कादम्बिनी, ठीक है। तो कही आनंद याद कर लेना, इससे आपको पता चल जाएगा कि भारतेंदु की कौन कौन सी पत्रिकाएं हैं। का से कविवचन सुधा भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा संपादित है। अगर आपसे पूछे कविवचन सुधा के संपादक कौन है तो भारतेंदु हरिश्चंद्र। कविवचन सुधा किस युग की है तो भारतेंदु युग की है। कविवचन सुधा का प्रकाशन स्थल क्या है? काशी है, ठीक। हिंदी प्रदीप के संपादक कौन है? बालकृष्ण भट्ट हैं। बालकृष्ण भट्ट हैं तो भैया ये इलाहाबाद से प्रकाशित होती थी और किस युग की है तो ये भारतेंदु युग की है। आनंद कादम्बिनी बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की है। आनंद कदम्ब, कदम्ब कहाँ होते हैं? प्रेम घन, घन घन अर्थात जब बादल आता है तो कादम्बिनी और घन का बहुत ही समन्वय बन रहा है। तो आनंद कादम्बिनी बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की है। मिर्जापुर से निकलती थी ये पत्रिका, तो इसका प्रकाशन स्थान आपका मिर्जापुर हो जाता है, है ना, वो मिर्जापुर, समझ गए। तो कविवचन सुधा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी संपादक हैं, काशी से निकलती है। हिंदी प्रदीप बालकृष्ण भट्ट इलाहाबाद से निकलती है। आनंद कादम्बिनी बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन की है, मिर्जापुर से निकलती है। अब द्विवेदी युग की पत्रिकाओं की अगर हम बात करें तो प्रमुख पत्रिकाओं में तीन ये प्रमुख पत्रिकाएं बहुत ज्यादा आती हैं। <clears throat> एक तो आपकी हो जाती है सरस्वती। भाई सरस्वती की अगर हम बात करें तो सरस्वती पत्रिका की बातों में कई क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि इसकी स्थापना 1900 ईस्वी में हुई, अगर स्थापना पूछ ले, अगर प्रथम संपादक पूछ ले तो श्याम सुंदर दास हो जाएँगे, ठीक है, श्याम सुंदर दास हो जाएँगे। अगर आपसे इसके संस्थापक पूछ ले तो चिंतामणि, चिंतामणि घोष हो जाएँगे। समझ में आया। और इसका प्रकाशन कहां से होता है? इलाहाबाद से होता है। सेकंड जो संपादक थे द्वितीय आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी थे। और अगर पूछा जाए कि सरस्वती पत्रिका जो है किसके काल में सर्वाधिक फली फूली, तो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के काल में सर्वाधिक फली फूली और इन्होंने इसको आगे ले जाने का काम किया। <clears throat> तो द्विवेदी युग की तीन पत्रिकाएं, ये ध्यान दीजिएगा। इंदु जो है अंबिका प्रसाद गुप्त है, काशी से ये प्रकाशित होती थी, इंदु अंबिका प्रसाद गुप्त। और मर्यादा तो कृष्णकांत मालवीय की है, ठीक है। डॉक्टर संपूर्णानंद भी इस मर्यादा के संपादक रहे हैं, टुडे के भी रहे हैं संपूर्णानंद। लेकिन मर्यादा अगर द्विवेदी युग की बात करें तो कृष्णकांत मालवीय जो थे इसके संपादक थे और ये प्रयाग से पत्रिका निकलती थी। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। बढ़ते हैं आगे और छायावादी युग की हम बात अगर करते हैं, छायावादी युग की, ठीक है, छायावादी युग की बात करते हैं, एक बार शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्ल युग की बात करते हैं, यानी जिसको हम छायावादी युग कहते हैं, ठीक। मतलब ऐसे बहुत सारी पत्रिकाएं, लेकिन मैंने यहां पर आपको बस 10-12 पत्रिकाओं की चर्चा की है, यहां से एक क्वेश्चन बिल्कुल पक्का आपका, ठीक है। शुक्ल युग की अगर हम बात करें तो हंस है, और इसी शुक्ल युग जो गद्य में शुक्ल युग था वही छायावाद में, छायावाद, छायावादी युग था काव्य में, ठीक है। तो शुक्ल युग में एक तो हंस पत्रिका थी और हंस पत्रिका छायावादी युग में प्रेमचंद थे, ठीक है। और हंस पत्रिका अगर बात करते हैं छायावादोत्तर युग में, उस दिन मैं क्वेश्चन पढ़ाते समय कह रहा था, छायावादोत्तर युग की अगर हम बात करें, ठीक है, छायावादोत्तर यानी जिसको आप शुक्लोत्तर भी कहते हैं, क्या कहते हैं? शुक्लोत्तर भी कहते हैं, जिसको छायावादोत्तर यानी कि शुक्लोत्तर भी कहते हैं। अगर शुक्लोत्तर युग की हम बात करते हैं तो शुक्लोत्तर युग में कौन इसके संपादक थे? शुक्लोत्तर युग में कौन संपादक थे? तो शुक्लोत्तर युग में आपके थे राजेंद्र यादव। कौन थे? राजेंद्र यादव, ठीक। लेकिन आपको क्या पूछा गया? अगर राजेंद्र यादव ऑप्शन में नहीं है तो प्रेमचंद अवश्य होगा। प्रेमचंद या राजेंद्र यादव में दो में से कोई एक होगा, वो सही होगा। तो हंस के प्रेमचंद हैं छायावादी युग में। बनारस से हंस प्रकाशित होती थी। साहित्य संदेश बाबू गुलाब राय की पत्रिका है, आगरा से निकलती थी। और सबसे बढ़िया और इंपॉर्टेंट कर्मवीर पत्रिका माखनलाल चतुर्वेदी की है, जबलपुर से निकलती थी, ठीक है। माखनलाल चतुर्वेदी की जबलपुर से कर्मवीर पत्रिका निकलती थी, जो कि छायावादी युग की पत्रिका थी, यानी शुक्ल युग की थी। शुक्लोत्तर युग या फिर छायावादोत्तर युग की अगर हम बात करें तो कादम्बिनी पत्रिका राजेंद्र अवस्थी द्वारा संपादित थी। राजेंद्र अवस्थी कादम्बिनी के संपादक थे। मैंने कादम्बिनी पढ़ी है, अभी भी कादम्बिनी चल रही थी, नई कविता में कादम्बिनी चल रही थी, ठीक है। मतलब ये जो अभी हाल ही की बात है, मैं पिछले दस वर्ष पहले हमने पढ़ी थी कादम्बिनी पत्रिका, तो कादम्बिनी अभी भी चल रही है पत्रिका, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है, कादम्बिनी जो है अभी भी चल रही है, मैंने पढ़ा है इसको, इसलिए ये बढ़िया सी पत्रिका है, बहुत अच्छी इसमें लेख इसमें छपे होते थे। तो कैसा अनुभव होगा अगर आपको ये सारी पत्रिकाएँ पढ़ने को मिले तो कैसे पढ़ेंगे आप और क्या इसमें आपको रसानुभूति होगी? बिल्कुल होगी भाई, पत्रिकाएँ बहुत ही अच्छी होती हैं, उसमें धर्मार्थ काम मोक्ष सब कुछ समाया हुआ होता है। कादम्बिनी राजेंद्र अवस्थी दिल्ली से प्रकाशित होती थी। धर्मयुग में धर्म लगा है तो धर्मवीर भारती और गणेश मंत्री इसके दो लोग संपादक हैं। मुंबई यानी बंबई से निकलती थी। और सारिका जो कि बहुत बार पूछी गई है, सारिका कमलेश्वर की है, सारिका अवधनारायण मुदगल की है, और मुझे जहाँ तक ज्ञात है कि सारिका मोहन राकेश जी भी इसके संपादक रहे हैं। तो कमलेश्वर अवधनारायण मुदगल दिल्ली से निकलती थी, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। सब्सक्राइब आपको करना ही करना है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आपने कर ही लिया होगा। बात यह है कि यहां पर आपको संपूर्ण सिलेबस पूरा मिल जाएगा, hundred percent no doubt, thirty percent off जो भी आपका है 2022 में वो सब मिल जाएगा। प्लेलिस्ट बनी हुई है हिंदी की, अंग्रेजी की, संस्कृत की, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, तो आप जरूर देखिए जाए। हाँ, और ये हाई स्कूल के विद्यार्थियों को भी आप शेयर कर दीजिए, और आप इंटर के तो शेयर करेंगे ही, ठीक है। चलो भाई, बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।